मेरे प्यारे बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। प्यारे बच्चों, आज सिक्सटीन मई है, तो आज मॉर्निंग में एक बहुत ही फनी वाकया, मजाकिया वाकया हो गया मेरे साथ कि कई कमेंट्स आ रहे थे कि मैम आप लाइव आइए, लाइव आइए। मेरे प्यारे बच्चों, मैं तब तक आप लोगों के सामने लाइव नहीं आऊँगी जब तक कि मेरे पास दस बच्चों के कमेंट्स नहीं आ जाएँगे कि मैम हम अपने उद्देश्य में सफल हो गए हैं और हम अब अपने भविष्य के प्रति आश्वस्त हैं। ठीक, मेरा प्रण तब तक है, मैं अकेली आपके साथ लाइव नहीं आऊँगी, मैं उन दस बच्चों के साथ लाइव आना चाहती हूँ जो मेरे वीडियोस देखने के बाद जिनमें जो है आश्चर्यजनक रूप से परिवर्तन आया हो। प्यारे बच्चों, आप लोगों का आ, कमेंट्स आया है एक बहुत ही आ, क्या बच्चा कहूँ मैं इसको, मेहनती तो है ही, लेकिन मेरे ख्याल से जैसे वो कमेंट करता है बहुत ज़्यादा ज़िद्दी भी है वो। वो योगेश द्विवेदी वो क्या बोल रहे हैं मेरे से कि मैम सिग्नेचर बनाओ, सिग्नेचर बनाओ। मेरे प्यारे बच्चे, मैं आपको एक चीज़ स्ट्रेट फॉरवर्ड समझाना चाहती हूँ। आपके सिग्नेचर बनाना आपको सिखाया जाएगा, उसकी ट्रिक्स सिखाई जाएँगी, सिग्नेचर का महत्व सिखाया जाएगा और ये भी बताया जाएगा कि सिग्नेचर हमारे ज़िंदगी में कितना महत्वपूर्ण है। मेरे प्यारे बच्चों, सिग्नेचर, अब सिग्नेचर में क्या छुपा होता है? सिग और नेचर, ठीक, मतलब आपकी पहचान कहाँ से है, आपके नेचर मतलब आपका नेचर कैसा है बोलते हैं ना, ठीक है, आपकी पहचान कहाँ से होती है, आपका नेचर जो है इस सिग्नेचर में छुपा रहता है, ठीक। और ये सिग्नेचर इतना भी महत्वपूर्ण नहीं है कि जितना आप इसको हाईलाइट कर रहे हैं। अब क्यों, मेरा नाम गंगा है, ठीक, मैंने अब मैं सीधे सिग्नेचर कैसे करती हूँ, ये रनिंग हैंड में ये ही मेरा सिग्नेचर रहता है, ठीक। और जब जब मैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देती थी तब भी एक बॉक्स होता है वहाँ पर, उसमें लिखा होता है कि आप रनिंग हैंड में सिग्नेचर कीजिए और सिग्नेचर आप बिल्कुल सिंपल रखिए। जैसे ये बॉक्स होता था सिग्नेचर इन रनिंग हैंड यहाँ पर लिखा जाता था, मैं सीधे क्या लिखती थी, गंगा, ओके, बिल्कुल सिंपल सा। आई बच्चों बात समझ में? न इसके नीचे लाइन और न इसके आगे डॉट। और कहा यह जाता है जब आप सिग्नेचर के आगे डॉट लगाते हैं तो ये आपकी तरक्की का स्टॉपेज होता है, ये कहा जाता है आपकी तरक्की। मैं इन बातों में विश्व, बिल्कुल भी विश्वास नहीं करती हूँ, ना ही आपको विश्वास दिलाना चाहती हूँ। इस बारे में मैं आपको दो स्टोरीज बताना चाहती हूँ मेरे प्यारे बच्चों। एक था सिकंदर, ठीक, आप जानते होंगे मकदूनिया से लेकर के कश्मीर में, मकदूनिया से लेकर के, अब मकदूनिया कहाँ है आप ढूंढ करके देखेंगे, मकदूनिया से लेकर के हमारे कश्मीर में ब्यास घाटी तक वो पहुँच गया था, ठीक। और ये इसी के किनारे जो है राजा पुरु के साथ उसका युद्ध हुआ था, राजा पुरु के साथ। हालांकि राजा पुरु जो है विश्वासघात इनके साथ हो जाता है, राजा पुरु हार जाते हैं, सिकंदर जीत जाता है। आई मेरे प्रिय बच्चों, लेकिन ये सिकंदर जब छोटा था कहते हैं कि इनकी माँ, इनके दो दांत आगे थे, ठीक। ये सिकंदर के, इसके सिकंदर के दो दांत आगे थे, तो इसकी माँ ने ऐसा कहा, बेटा जिसके दो दांत आगे की तरफ होते हैं वो तरक्की नहीं करता है। तो इन्होंने, इसने सिकंदर ने क्या किया कि एक मुक्का अपने दांत में मारा और पीछे कर दिए दांत। कहा जाता है, इस पर मैं विश्वास नहीं करती हूँ, आप भी विश्वास ना करें। ऐसे ही दूसरा एक लीजेंड कैरेक्टर आता है हमारे सा-, सामने, चाणक्य, ठीक। चाणक्य लीजेंड कैरेक्टर, बिल्कुल चाणक्य के बारे में अब तक इनकी बुद्धि के बारे में कोई पता नहीं लगा सक-, सका कि इन, इनका आईक्यू कितना था, ठीक। आइंस्टीन का आईक्यू पता चल गया है, लेकिन चाणक्य एक ऐसे दुनिया के एक ऐसे टीचर हैं, एक ऐसे शिक्षक हैं जिनके आईक्यू का पता अभी तक साइंस नहीं लगा पाया है। आई मेरे प्रिय बच्चों, और चाणक्य के हाथ में, चाणक्य के हाथ में बताते हैं कि एक जो है रेखा थी, ठीक। और माँ ने ये कहा कि, अ, बेटा जो है तेरे हाथ में ये वाली रेखा है जो बहुत ही सम्मान नहीं दिलाती है। तो चाणक्य ने क्या किया, दूसरी एक, अ, शार्प चीज़ पकड़ी और उस रेखा से कहा कि ऐसे करके उसको काट दिया। आई बच्चों बात समझ में आई? तो, अ, उसने क्या कहा कि ये रेखा जो होती है तो उसके हाथ में वो सफल हो जाता है। तो चाणक्य बोले कि माँ अब मेरे हाथ में ये वाली रेखा हो गई। ये बातें सही हैं या गलत हैं ये बात और है, मैं इन बातों पर विश्वास बिल्कुल नहीं करती हूँ, आप भी मत कीजिएगा। और जहाँ तक सिग्नेचर बनाने की बात है तो ये आपका एक क्रिएटिविटी का फील्ड है, ठीक। जैसे सिग्नेचर कैसे बनाते हैं, जैसे मैंने किशोर लिया, किशोर एक, अ, बच्चे का नाम है, अ, तो मैंने क्या किया, ठीक है, ये लिख दिया, ठीक, के ऐसे घुमा दिया और शोर लिख दिया, क्या हो गया ये? किशोर। ठीक, अब इसी का यही सिग्नेचर हम ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक, किशोर। ठीक, अपने सिग्नेचर करने का अपना अपना तरीका होता है, यह एक क्रिएटिविटी है। और मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक काम दे रही हूँ कि आप अपने सिग्नेचर की पिक बना कर के मुझे भेजिएगा और मैं अट्रैक्टिव सिग्नेचर कौन लग रहा है, कौन सा आपका अट्रैक्टिव सिग्नेचर लग रहा है, उसको मैं ज़रूर इवेल्युएट कर सकती हूँ। लेकिन आपको आपका सिग्नेचर बनाना ये आपकी क्रिएटिविटी के अंदर आता है, ये आप खुद कीजिएगा। तो जैसे आप खुद करने लगेंगे, खुद ही जो है अपना सिग्नेचर बनाने लगेंगे, तो एक से एक अलग-अलग प्रकार के सिग्नेचर बनाएंगे। जैसे किसी का नाम क्या है, रानी है, रानी है, ठीक। अब इसके सिग्नेचर सपोज करो ये रानी लिख दे, ऐसा कर दे, ठीक। सपोज करो ये आर लिख, फिर रॉ लिख दे, फिर ए एन आई लिख दे, कुछ भी सिग्नेचर लिखा जा सकता है, ठीक। और सिग्नेचर आप बनाते हैं तो उसका एक अपना यूनिक सीक्रेट ज़रूर रखिए कि मेरे सिग्नेचर, देखिए आपको ये गंगा, ये गंगा जो है बहुत सिंपल लग रहा होगा, लेकिन इसके अंदर मेरे पास एक नहीं पचासों सीक्रेट है। अगर आप ऐसे लिख, लिखने की कोशिश करेंगे तो भी मेरा सिग्नेचर नहीं बना पाएंगे। इसके सीक्रेट्स मुझे पता है कि मैं गंगा किस तरीके से लिखती हूँ, ठीक। और कहीं न कहीं आप अगर ये गंगा लिखने लगेंगे तो रिजेम्बलेंस मेरे सिग्नेचर के साथ कभी नहीं कर पाएंगे। आई मेरे प्रिय बच्चों बात समझ में? ये मेरी क्रिएटिविटी है। मेरे प्यारे बच्चों, कुल मिलाकर के मेरा काम है आपको सही मार्गदर्शन करना और आप मेहनत कीजिए, कोशिश तो कीजिए कम से कम कि आप अपने सिग्नेचर्स की पिक भेजिएगा मुझे, ताकि मुझे पता लग सके कि आप कोशिश कर रहे हैं। अगर कोई चीज़ आपको तब तक नहीं मिलती है जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे उसको पाने की। अपना सिग्नेचर ही बनाना तो है और इसके सीक्रेट्स हर हमेशा अपने पास रखिएगा आप। आई मेरे प्यारे बच्चों, और मैं एक चीज़ के लिए फिर से आपको, आप सभी मेरे प्यारे बच्चों को और जितने भी व्यूअर्स हैं उनको सॉरी बोलना चाहूँगी। और मैं ये बताना चाहूँगी कि वो लाइव वाला इंसिडेंट एक बच्चे ने किया जो छोटा सा स्कॉलर है, और बच्चे मुझसे हर हमेशा ये कहते हैं कि मैम आज तो हम आपको लाइव ले चलेंगे, आज तो हम आपको लाइव ले चलेंगे। तो मैंने यही कहा कि चलो फिर लिए चलते हैं लाइव, आप कैसे ले जाओगे? जब मेरे बच्चे करीब दस बच्चे मुझे ऐसे चाहिए कि जो अपना एग्जाम्पल आप लोगों के सामने रख सकें, वो मेरे साथ लाइव हों। मैं हर हमेशा बच्चों से यही कहती हूँ, नहीं वो कहते हैं कि हम आज लाइव जाएंगे, हम आप आज लाइव जाएंगे। तो एक छोटे से बच्चे ने शैतानी कर दी और लाइव वाला ऑप्शन ओपन कर दिया। शायद आप लोगों को लगा हो कि मैं लाइव हूँ, मैं लाइव नहीं थी। प्यारे बच्चों, ये छोटे से स्कॉलर की एक मिस्टेक है। मैं फिर से सॉरी बोलना चाहूँगी आपसे, और एक दिन मैं लाइव तब आऊँगी जब मेरा उद्देश्य सफल होगा, जब आप लोग सफल होंगे।